हाँ जी, गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप लोग? ठंड बहुत है मुझे पता है, बट, uh, पढ़ाई भी बहुत ज़रूरी है। तो अभी हम स्टार्ट करेंगे आज फिर से हमारा जो लास्ट ईयर का बैच था GST एंड कस्टम का, काफ़ी सक्सेसफुल रहा, सारे बच्चों का पॉजिटिव रिस्पांस भी आया और सक्सेसफुली सारे बच्चों ने एग्ज़ाम भी पास किया। उसी की सेंस में, उसी की तर्ज पे अगर मैं कहूँ, हम फिर से GST को लेकर के आए हैं। हमारा सेकंड बैच जो हमारा bcom के बच्चों के लिए है, सेमेस्टर 6 में GST एंड Custom law. तो हम आज उसको शुरुआत से कवर करेंगे कि कहाँ से GST ओरिजिनेट हुआ, GST का पर्सपेक्टिव क्या है, क्यों GST को लाने की ज़रूरत पड़ी और GST में बेसिकली क्या-क्या चीज़ें हैं। वो अगर हम देखें तो हम GST की बात डेली सुन रहे होते हैं कि GST में क्या है, क्यों, कितना पैसा GST में आ गया, आज GST की ये मीटिंग हुई, लेकिन समझ में नहीं आ रहा है कि ये है क्या। तो वही हम आज हमारा फिर से एक हमारा दूसरा बैच स्टार्ट करेंगे, which is called GST goods and services tax. अगर मैं बात करूं एक ओवरव्यू में, तो आप अपने माइंड में रिकॉल करिए कि आपको GST के बारे में कितना पता है, GST का मतलब क्या है, आप क्या समझते हैं कि GST ये है या वो है या कोई टैक्स है या नहीं है, या मतलब कुछ भी एक्स वाई जेड क्या है आपके माइंड में। कुछ लोगों को पता होगा कि GST का प्रॉपर मतलब क्या है, कुछ लोगों को पता होगा कि शायद हल्का फुल्का, या फिर कुछ लोगों को पता ही नहीं होगा। वोट होता तो मैं जरूर पूछता कि किसको ज्यादा पता है, किसको कम पता है, किसको मतलब किसको उस, उस, उसकी नॉलेज बहुत ज्यादा है, किसको नहीं है। तो वही आज मैं आपसे, आपका आज से पूरा बैच स्टार्ट होगा। तो सबसे पहले मैं अपना आपको इंट्रोड्यूस कर देता हूं। मेरा नाम है CA Kushal Singh. मेरा नाम है कुशल सिंह, मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूं। मेरा एट प्लस ईयर्स ऑफ का एक्सपीरियंस है इन द सेम इंडस्ट्री। मैं GST, टैक्सेशन और अकाउंटिंग को लेकर के इंडस्ट्री में काम कर रहा हूं और मैं आप लोगों को पढ़ाने के लिए भी आया हुआ हूं। तो मैं अपनी पूरी एक्सपर्टीज जो मेरी है GST की, उसको मैं एक बैच में डालने की कोशिश करूंगा ताकि मैं आप लोगों को पूरा इन डेप्थ नॉलेज दे पाऊं। तो मेरा होल ऑब्जेक्टिव यही रहेगा कि मैं आपको स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक आपको नॉलेज पर्सपेक्टिव और आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव की पूरी तैयारी करवाऊं ताकि आप एग्जाम में कॉन्कर कर पाएं।
अगर किसी बच्चे को लग रहा है कि सर हमारा एग्जाम कुछ टाइम के बाद आने वाला है या फिर लाइक you know हमें इन डेप्थ में नहीं पढ़ना है, तो बेटा I am telling you last year की क्लासेस अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं। एक एक चीज़ वहाँ पे मैंने सेम तरीके से बताई हुई है। नई चीज़ें भी बताऊंगा इस बार, क्योंकि GST में क्या होता है ना बेटा, हर साल चेंजेस आते हैं। और GST में तो मैं हर साल भी नहीं बोलूँगा, GST में तो हर तीन महीने में चेंज आ जाता है। कुछ नए अमेंडमेंट्स आ जाते हैं, कोई नए सर्कुलर्स आ जाते हैं, नोटिफिकेशंस आ जाते हैं, तो उसकी वजह से कुछ हल्का फुल्का चेंज आपके उस लास्ट ईयर की रिकॉर्डेड वीडियोस में हो सकता है, बट उसी के लिए हम आज नया बैच स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो आप लोगों ने ऑफ कोर्स अपने माइंड में GST को बारे, GST के बारे में थोड़ा बहुत सो-, दे, देखा होगा, सुन लिया होगा क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। आज हम उसी के, उसी को आगे बढ़ाते हुए हम चलते हैं कि GST है क्या। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आपके सिलेबस में क्या-क्या है और फिर हम आगे GST की पूरी इन डेप्थ क्लासेस स्टार्ट करेंगे कि सिलेबस में आपकी कितनी यूनिट्स हैं, कितने नंबर के आते हैं, किस पे ज़्यादा फोकस करना है, किस पे कम फोकस करना है। ऑफ कोर्स वैसे तो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, बट स्टिल होता है ना कि एक अगर पचास नंबर का पेपर है तो उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, एक दस नंबर का क्वेश्चन या दो नंबर का क्वेश्चन। तो ऑफ कोर्स हम दस वाली बातें भी करेंगे, वहां पे हमें ज़्यादा टाइम स्पेंड करना पड़ेगा, और एक दो नंबर वाली बातें भी करेंगे क्योंकि आपको पता वो भी होना चाहिए, आना वो भी चाहिए कि दो नंबर में बेसिकली आएगा क्या, ठीक है। तो जैसे आप देख रहे होंगे स्लाइड पे, गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, ये हमारी फुल फॉर्म है GST की। I don't think so कि मुझे आपको ये बताने की जरूरत है, but still GST is known as goods and services tax, which is basically you can say कि it is a combination of goods and services. Mark my words, and services. मैं बहुत छोटी-छोटी चीजें भी आपको बताऊंगा जो शायद लोगों को नहीं पता होती हैं कि इसमें फर्क क्या है, ठीक है, इसमें फर्क क्या है। ये एक छोटा सा सिंबल, एक बहुत छोटा सा सिंबल आप लोगों ने बचपन में शायद कभी ध्यान दिया हो अपनी स्कूलिंग में या नहीं दिया हो, कोई बात नहीं, लेकिन ये जो सिंबल है इसकी वजह से बहुत बड़ा चेंज आता है हमारी कॉर्पोरेट लाइफ में या फिर टैक्सेशन लाइफ में। अगर यहां पे सपोज ये ना होता, यहां पे लिखा होता और, sorry let me just change the colour, अगर यहां पे लिखा होता और गुड्स और सर्विसेज टैक्स, तो क्या इसका मतलब बदल जाता? बिल्कुल बदल जाता बेटा। इसके होने से इसका मतलब होता है ये और ये, ठीक है। और अगर यहां पे लिखा होता और, तो इसका मतलब होता है ये या ये। ध्यान से सुना मेरी बात को, मैंने क्या बोला, दिस प्लस दिस, ठीक है, गुड्स प्लस सर्विसेज। लेकिन अगर यहां पे लिखा होता और, तो इसका मतलब क्या हो जाता, या तो ये या ये, तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन हुआ उसको एक्ट से निकालना पड़ जाता, ठीक है। हम इस चीज को भी मैं आगे आगे एक्सप्लेन करूंगा, क्योंकि ये आज पहली क्लास है हमारी, तो ये ध्यान रखिए ये बहुत छोटी-छोटी चीजें आपको आगे हेल्प करेंगी। अगर आप कॉन्टिन्यूटी में क्लासेस को देखते रहेंगे, सीक्वेंस में देखेंगे, तो मैं एक-एक चीज को कनेक्ट करता हुआ चलूंगा कि फर्स्ट क्लास में मैंने किस टाइम पे क्या क्या चीजें आपको समझाई थी, ठीक है। आगे चलते हैं। सिमिलरली एक हमारा, एक यूनिट हमारी और भी है which is called custom law. इसका भी मैं आपको हल्का सा ब्रीफ देता हूं कि कस्टम लॉ में बेसिकली चीजें क्या होती हैं, ठीक है। कस्टम में आप लोगों ने हल्का सा वर्ड सुना होगा, पुरानी मूवीज में देखा होगा आपने, इंपोर्टेड है ये। इंपोर्टेड मतलब इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट वाला इंपोर्टेड। एक्सपोर्ट पता है ना क्या होता है, जब हम कोई भी सामान इंडिया से बाहर भेजते हैं, this is what we call export. कोई सामान बाहर से इंडिया आता है, इज कॉल्ड इंपोर्ट। उसके लिए वर्ड यूज होता था इंपोर्टेड। तो जब भी कोई सामान बाहर से इंडिया आता है तो वहां पे सरकार कहती है आप हमें टैक्स दो, और वो टैक्स किस फॉर्म में होता है, वो होता है कस्टम ड्यूटी की फॉर्म में, ठीक है। इंडेप्थ में पढ़ेंगे, बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, आराम से चलेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे, एक एक चीज पे टाइम स्पेंड करेंगे ताकि आपको इन डेप्थ नॉलेज हो, एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से भी और प्रैक्टिकल पर्सपेक्टिव से भी, ठीक है। आपका सिलेबस डिस्कस कर लेते हैं बेटा पहले एक बार कि सिलेबस में आपके क्या-क्या चीजें हैं, कितने यूनिट्स हैं, क्या कुछ कैसे, वो पहले एक बार देख लेते हैं। तो सबसे पहले बेटा अगर देखा जाए तो आपका है एक इंट्रोडक्शन है जिसमें unit 1 है आपकी। उसके अंदर हम देखेंगे कि GST के अंदर GST कहाँ से बना, क्या-क्या चीज क्या कैसे बना, क्या-क्या चीजें कवर होती हैं उसके अंदर, GST से पहले क्या होता था, GST के बाद क्या हो रहा है, ठीक है, किस किस तरीके के GST लगते हैं, किस किस चीज पे लगते हैं, वो सारी चीजें हम इंट्रोडक्शन के अंदर कवर करेंगे, ठीक है। जैसे आप देखेंगे तो constitutional framework of indirect taxes before GST, पहले GST का फ्रेमवर्क कैसा था, बाद में कैसा हुआ, ठीक है, structure of GST which is SGST, CGST, UTGST, ITGST, वो सारी चीजें हम देखेंगे कि कैसे कैसे चीजें मूव करती हैं, क्या क्या चीजें हैं इसके अंदर, ठीक है।
देन हमारी आती है unit two which is called levy and collection of GST, कि मतलब GST कैसे लगाया जाता है। अगर सौ रुपए की चीज है तो सौ रुपए की चीज के ऊपर GST कैसे चार्ज किया जाएगा, अगर दिल्ली से दिल्ली में सामान बेचा जा रहा है या दिल्ली से बाहर बेचा जा रहा है, ठीक है, तो कैसे GST लगेगा, और सिमिलरली कैसे हम सरकार उसको हमसे लेगी, which is we call collection. Department ने क्या, सरकार ने क्या बोला, कलेक्शन ऑफ GST कैसे होगा। जब मैं एक चीज और क्लैरिफाई कर दूं बेटा, क्लासेस जो हमारी होंगी वो इंग्लिश भाषा में होंगी, हिंदी प्लस इंग्लिश को मिक्स करके हम पढ़ेंगे, ठीक है। अगर आपको कोई भी चीज हिंदी में समझ में नहीं आ रही है, यू कैन आस्क मी, मैं आपको इंग्लिश में बता दूंगा। अगर आपको इंग्लिश में समझ में नहीं आ रही है, मैं आपको हिंदी में बता दूंगा, ठीक है। दोनों चीजें हमारी चलती रहेंगी, लैंग्वेज बैरियर आपका नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, लेवी कैसे होगी, कलेक्शन कैसे होगा, वो सब हम देखेंगे। टैक्सेबल सब जैसे मतलब क्या क्या चीजें, किस किस इवेंट में सब टैक्स लगेगा, किस पैसे, किस अमाउंट पे लगेगा, कहाँ पे लगेगा। और ये सवाल जो है ना, कहाँ पे लगेगा, ये मुझे क्यों बार बार इस पे एम्फेसिस कर रहा हूं मैं, क्योंकि GST का स्ट्रक्चर बाकी टैक्सेस से डिफरेंट है, ठीक है। क्योंकि हमारी जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है, हमारा जो जियोपॉलिटिकल एंगल है, उसके हिसाब से टैक्स को इसमें बाइफिकेट किया गया है, ठीक है। क्योंकि हमारे देश में 28 स्टेट्स हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं, और सेंट्रल गवर्नमेंट भी अलग से है, तो किस तरीके से इस पूरे टैक्सेशन को स्ट्रक्चराइज किया गया है कि किस तरीके से लेवी करी जाए, ठीक है, तो वो हम यहाँ पे देखेंगे। हाँ, तीसरा हमारा यूनिट कहता है इनपुट टैक्स क्रेडिट। बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा ये। अभी अगर मैं इसको समझाने जाऊंगा तो शायद आपके साथ जाती हो जाएगी। हम इसको अच्छे से डिस्कस करेंगे आईटीसी होता क्या है, इनपुट टैक्स क्रेडिट का मतलब क्या होता है। I am sure आप लोगों से, आप लोगों में से कुछ लोगों को पता होगा कि सर हमें तो पता है आईटीसी क्या होता है। बिल्कुल बेटा, अच्छी बात आपको पता है, तो आप लोगों को उस टाइम पे कनेक्ट करने में बहुत ईजी रहेगा, ठीक है। जिन लोगों को नहीं पता है, डोंट वरी, मैं बिल्कुल स्क्रैच से लेकर के एंड तक आपको बताऊंगा व्हाट इज आईटीसी, ठीक है। जैसे इसमें हम देखेंगे कि एलिजिबल, एलिजिबल क्या, एलिजिबिलिटी क्या होती है, इनएलिजिबिलिटी क्या होती है इनपुट टैक्स क्रेडिट की, अप्रोप्रिएटनेस कैसे होता है क्रेडिट का, ब्लॉक क्रेडिट क्या होता है हमारा, tax credit in respect of capital goods हमारे होते हैं कुछ ना कुछ, recovery of excess tax credit, तो ये सारी चीजें हम देखेंगे वहां पे, ठीक है। नेक्स्ट हमारी यूनिट आती है प्रोसीजर। अच्छा, एक चीज आपको बताना भूल गया बेटा, ये जो यूनिट है ना आपकी, ये वाली यूनिट।
ये यूनिट आपकी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैक्सिमम सेट ऑफ क्वेश्चंस आपके यूनिट टू में से आते हैं मैक्सिमम, ठीक है। आईटी से भी आते हैं, ऐसा नहीं है, बट मैक्सिमम जो सेट ऑफ क्वेश्चंस आते हैं वो आपके यहाँ से आते हैं, ठीक है। GST की बात कहता हूँ सिर्फ। देन हमारा आता है procedures and special provisions under GST. अब बेटा एक चीज मैं आपको और बता दूं, जैसे सपोज आप किसी भी ऑथर की बुक ले लीजिए, किसी भी कॉलेज के स्टूडेंट हो आप, किसी भी कॉलेज के, डजंट मैटर, मैं आपको सारी चीजें करवाऊंगा, बट हो ये सकता है कि यहाँ पे मैंने कोई और वर्ड यूज कर रखा हो। सपोज मैं करता हूँ, अ, हम्म, हम्म, जैसे मैं इसकी बात करूं असेसमेंट या एंटी प्रॉफिटियरिंग की बात करूं, तो मेरे पास ये वर्ड है, ठीक है, आपकी बुक्स में माइट भी कोई और वर्ड यूज हो रखा होगा, सिर्फ वर्ड की बात कर रहा हूं, कॉन्सेप्ट सब कुछ वही है, ठीक है। घबराना नहीं है, मैं वही चीज करवाऊंगा जो आपकी बुक में है, ठीक है, कोई घबराने की बात नहीं है, एग्जाम्पल्स के साथ करेंगे चीजों को। तो हमारी यूनिट फोर क्या कहती है कि प्रोसीजर क्या होगा और स्पेशल प्रोविजन के GST में कौन-कौन से हैं। तो स्पेशल प्रोविजन कैसे कि रजिस्ट्रेशन कैसे लिया जाएगा GST में। अब अगर आप GST में आ-, आएंगे तो उसका रजिस्ट्रेशन भी तो लेना पड़ेगा ना। जैसे रजिस्ट्रेशन का मतलब अगर आपने किसी स्कूल का रजिस्ट्रेशन करवाया अपने बच्चे के लिए, या फिर जैसे आप लोगों का एडमिशन हुआ किसी कॉलेज में, तो रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल किया ना, उसके बाद ही आपको एंट्रेंस मिला। सिमिलरली आपको GST में भी रजिस्ट्रेशन तो लेना पड़ेगा ना सर, उसके बाद ही आप अंदर जा पाएंगे कि हाँ आप GST में हमें कैसे कैसे कंप्लायंसेस फुलफिल करने हैं, ठीक है। इनवॉइस क्या होता है, टैक्स इनवॉइस क्या होता है, क्रेडिट डेबिट नोट्स क्या होते हैं, रिटर्न्स कैसे फाइल की जाती है, ऑडिट इन GST कैसे होगा, असेसमेंट्स कैसे होंगे, सेल्फ असेसमेंट कैसे होता है, वो सारी की सारी चीजें हम यहाँ पे कवर करेंगे। तो ये हमारी यूनिट फोर कहती है कि क्या-क्या चीजें उस कवर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आता है last unit which is unit five and that is custom law. तो बेटा अगर आप देखोगे तो GST को चार यूनिट में बांटा गया और कस्टम के लिए एक यूनिट दी गई, तो टोटल पांच यूनिट आपके सिलेबस में है, ठीक है। और GST का चार यूनिट इसलिए क्योंकि उसकी वेटेज ज्यादा है आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से, और कस्टम की weightage as compare to GST कम है, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं कि ये करना नहीं है, ये भी करना है आपको, ये भी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से, और इस यही आपको पास करवाएगा अच्छे नंबर से। पास तो आप ऐसे भी हो जाओगे बट अच्छे नंबर से ये पास करवाएगा, ठीक है बेटा। अब कस्टम में जैसे क्या क्या होता है, बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्या है आपके, टेरिटोरियल वाटर्स क्या होता है, हाई सी क्या होता है, types of custom duties, valuation, baggage, दस चीजें हैं। तो जब आप इस बैच के बाद बाहर निकलेंगे, जब आप पर, सब कुछ कवर कर चुके होंगे, This is my words कि आप लोगों को बाकी सबसे ज्यादा आता होगा। Why I am saying this thing, मेरा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस बेटा, वो मैंने पहले पढ़ाई करी, फिर मैंने उसको एग्जीक्यूट किया और फिर मैंने प्रैक्टिकली उन चीजों को इन डेप्थ में इवैल्यूएट किया है। तो वो सारी की सारी चीजें मैं आपको इन्हीं सारी चीजों में समझाऊँगा कि कैसे बाकियों से हमारी चीजें अलग कैसे हैं, ठीक है, आप बाकी बच्चों से अलग कैसे हो गए। वो यही होगी कि जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया एंड और और का डिफरेंस, इस एंड और और में बहुत बड़ी लड़ाई हो जाती है। कैसे? हाँ, वो मा, मा, मारपीट वाली लड़ाई नहीं होती बेटा, जो कोर्ट में लड़ाइयाँ चलती हैं वो सिर्फ और सिर्फ इस एक वर्ड पे चल जाती है लड़ाइयाँ। और पास्ट में ऐसी लड़ाइयाँ बहुत देखी हैं मैंने जो लॉ में चलती रहती हैं कोर्ट में, ऐसी बहुत लड़ाइयाँ देखी हैं मैंने। सिर्फ किस वजह से? इस वजह से, सिर्फ इस वजह से। तो ऐसी बहुत सारी चीजें बताऊँगा आपको जो आपको एग्जाम पर्सपेक्टिव से और नॉलेज पर्सपेक्टिव से बहुत हेल्प करेंगी, ठीक है। ठीक है बेटा, तो हमारी पाँच यूनिट्स हैं टोटल। जो Introduction, Introduction के बाद हमारा आता है levy collection of GST, then हमारा आता है आईटीसी, उसके बाद हमारा आता है प्रोसीजर्स एंड स्पेशल प्रोविजंस, और लास्ट में हमारा आता है Custom law, ठीक है। उसके बाद बेटा अगर आप देखोगे ये तो हमारी पाँच यूनिट्स हो गई। अगर मैं बात करूँ कि सर आप मुझे ये तो बता दीजिए कि इस यूनिट्स में कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा, इस यूनिट्स में से किस नंबर, कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा, तो बेटा ना ऐसे नंबर्स को कभी भी आपके कॉलेज ने या आपके बोर्ड ने इसको फाइनलाइज नहीं किया कभी कि ये चार नंबर का ही आएगा या ये पाँच नंबर का ही आएगा। As per my experience on the basis of last five years what I evaluated, मैंने ना कि यूनिट वाइज और यूनिट के अंदर कितने जो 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 पॉइंटर्स हैं उसमें से कितने नंबर का क्वेश्चन आता है जनरली, मैंने वो एक करने की कोशिश करी है, ठीक है। तो अगर मैं आपको बात बताऊँ तो जैसे मैं एक छोटा सा एग्जांपल है, इनडायरेक्ट टैक्सेस इन इंडिया, ये आपका बेटा दस से पंद्रह नंबर का आता है, दस का भी आ सकता है, पंद्रह का भी आ सकता है और पाँच का भी आ सकता है। ऐसा नहीं कि हुआ नहीं है, हुआ है, बट एवरेज मैंने निकालने की कोशिश करी है, ठीक है बेटा। फिर है हमारा GST इन इंडिया, ये आपका पाँच से पंद्रह नंबर का आता है। देन रजिस्ट्रेशन अंडर GST, ये है पाँच से पंद्रह। अब जै-, अब जैसे आप देखोगे कि सर आप ये तीसरे नंबर पे लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे कहाँ पर है, तो ये देखिए बेटा यूनिट फोर रजिस्ट्रेशन, समझ रहे हैं आप। तो इस तरीके से चीजों को मैंने अलोकेट करने की कोशिश करी है कि यूनिट वाइज भी आपको क्लियर हो जाए और एक एक पॉइंटर्स वाइज क्लियर हो जाए, ठीक है। अब ये रजिस्ट्रेशन है अंडर जी, अंडर GST हो गया five to fifteen, supply, how GST charge, place.
Place, firm, sorry this is not firm, this is time of GST. तो टाइपिंग एरर है बेटा। I hope this is visible to you all. है विजिबल या नहीं है बेटा? नहीं है, मैं कलर चेंज कर देता हूँ। हम्म, ये देखिए, इसको हटा दीजिए। जैसे अब ये देखिए, ये supply under GST, how GST will be charged, place of supply, time of supply, value of supply, ये सारे बेटा एक ही यूनिट में कवर होते हैं। ये सारे के सारे एक ही यूनिट में कवर होते हैं, which is levy and collection of GST, जो मैंने आपको बताया यूनिट नंबर 2 में जो है आपका this. And why I am, why I am pushing, putting pressure on this, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा आपके लिए। अगर आप यहाँ पे देखेंगे 1 2 3 4 5, ये 5 पॉइंटर्स एग्रीगेटिंग 5 टू 15 के एवरेज में आ रहे हैं सारे के सारे, और ये एक एक पॉइंट वाइज आते हैं। जैसे कि ये नहीं कह रहा कि सिर्फ ये पूरी की पूरी यूनिट 5 से 15 नंबर की आएगी, नहीं बेटा, ये 5 के 5 टॉपिक आपके एवरेजली 50% आपका नंबर कवर करते हैं। अगर आपका पेपर 75 नंबर का आ रहा है, 25 नंबर का आपका कस्टम ड्यूटी है और 50 नंबर का GST है, तो 25 नंबर आपका ये अकेला कॉन्स्टिट्यूट करता है, which is unit number 2, levy and collection of GST. Very very important बेटा, ठीक है। इतना इंपॉर्टेंट है समझ लीजिए कि अगर आप वो अकेले कर रहे हैं और कस्टम कर रहे हैं, आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता, इतना इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। लेकिन ऐसा नहीं करना, हम पूरी चीज, हम सारे टॉपिक्स डिस्कस करेंगे, सारे यूनिट्स डिस्कस करेंगे और इन डेप्थ में लेके चलेंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा आता है exemption. What does it mean? Exemption मतलब कि GST से किस किस को बाहर रखा गया है, ठीक है बेटा। Then हमारा आता है आईटीसी, सेम जो मैंने आपको बताया। आईटीसी का मैंने अलग से, अलग से हमारी पूरी यूनिट है और वो हमारी 5 से 15 नंबर की होती है, जो मैंने आपको बताया ना। आपकी unit input tax credit, this is a separate unit, but वो हमारी, हमारी टोटल 5 से 15 नंबर की आती है बेटा, ठीक है। Then हमारा आता है कि पेमेंट ऑफ टैक्स। सरकार बोलती है हमें टैक्स की पेमेंट कैसे करोगे वो तो बता दो, तो वो भी बेटा हमारा 5 से 20 नंबर का आ जाता है। Job work very very important. Generally इसमें इसके अंदर से क्वेश्चन हमें देखने को मिल जाता है कि जॉब वर्क क्या है, या फिर ये एक्टिविटी है तो क्या ये जॉब वर्क में कवर होगी या नहीं होगी, वो सारी चीजें हैं यहाँ पे, ठीक है।
देन हमारा एक सेपरेट टॉपिक है ये reverse charge mechanism, very important. इसमें से भी क्वेश्चन जनरली आता ही है। Like I guess as per my understanding I have not seen a single paper where I have not seen a single question from this chapter. Every time I have seen a question from this, every time. ठीक है बेटा। देन हमारा जो लास्ट यूनिट थी हमारी in tax invoice and debit credit note, वो भी 5 नंबर का आ जाता है बेटा। ठीक है, वही हमारे जो स्पेशल प्रोविजंस की मैं बात कर रहा था, सारे हमारे स्पेशल प्रोविजंस यहाँ पे कवर होते हैं, यूनिट नंबर 4 जो हमारी है। ठीक है बेटा, ये भी हमारे जनरली 5 से 20 नंबर के क्वेश्चंस इसमें से देखे जाते हैं पेपर्स के अंदर। उसके बाद हमारा आता है unit number 5 which is custom. Custom के अंदर भी हमारा क्या है, बेसिक कॉन्सेप्ट्स पूरा के पूरा, टाइप्स ऑफ कस्टम ड्यूटी हमारी हम कवर करेंगे, और ये हमारा मेन इंपॉर्टेंट आता है इसके अंदर valuation of custom, valuation under custom sorry. ठीक है, ठीक है बेटा। देन बैगेज रूल्स भी होते हैं यहाँ पे, कि बैगेज रूल्स का मतलब क्या होता है कि अगर आप बाहर से इंडिया वापस आ रहे हैं, सपोज आप यूएस घूमने के लिए गए या दुबई घूमने के लिए गए, तो वहाँ से अगर आप कोई सामान लेकर के आ रहे हैं तो कितना सामान आप ला सकते हैं जिसपे आपको टैक्स देना नहीं पड़ेगा। अदरवाइज आप लोगों ने क्या देखा होगा, टीवी न्यूज में आपने देखा होगा कि इस एयरपोर्ट पे इतने का सोना पकड़ा गया। वो उसका मतलब क्या होता है, कभी सोचने की कोशिश करी? उसका मतलब बेटा ये होता है कि अगर आप लोगों ने सपोज कोई सामान लेकर के आए बाहर से इलीगली, ना तो आपने वहाँ पे टैक्स दिया और ना आपने यहाँ पे टैक्स दिया, ठीक है, और उसको आप स्मगल करना चाहते थे इंडिया में, तो वो लोग वहाँ पे फिर डिटेक्ट कर लेते हैं कि आपने टैक्स तो दिया ही नहीं इसके ऊपर, तो आप हमें टैक्स दे दीजिए और इस सामान को लेके जाइए। अगर आप टैक्स नहीं देना चाहते तो फिर वो बोलेंगे आइए जेल में जाइए। सिंपल सी चीज़ है बेटा, ठीक है, या तो पैसे दीजिए दे दीजिए या जेल में चले जाइए, डिपेंड्स। ठीक है, तो वो सारी चीज़ें हम यहाँ पे कवर करेंगे। और नेक्स्ट हमारा बैगेज, वही जो मैंने बैगेज की बात बताई, ये भी हमारा 5 से 15 नंबर का आ जाता है। तो <clears throat> हमने यूनिट वाइज बात कर ली, हमने टॉपिक वाइज बात कर ली कि कौन सा टॉपिक हमारा कितने नंबर का एग्जाम में आता है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि ये इतने का ही आएगा, जरूरी नहीं, बट हाँ ये, ये है मेरी 5 सालों की जो पूरी की पूरी आपके एग्जाम्स हुए हैं, आपके जो पूरे 5 सालों के लास्ट 5 ईयर के एग्जाम्स हुए, उसके बेसिस से मैंने एक वेटेड एवरेज निकालने की कोशिश करी है कि हाँ जनरली ये क्वेश्चन आ जाता है और इतने नंबर का आ जाता है बेटा। ठीक है, हम्म।
तो बेटा अभी एक बात करते हैं, जैसे हम GST की बात कर रहे हैं, ठीक है, तो अब GST में <clears throat> ये GST है क्या चीज, पहली चीज। उसके बाद साथ साथ GST के अंदर मतलब पॉइंट इज वाई GST, mind में आएगा ना वाई GST. तो बेटा <clears throat> अगर मैं पुरानी चीजों से कनेक्ट करूँ, जब इंडिया में किंगडम रूल हुआ करता था, बेटा बिल्कुल बेसिक से लेके चलेंगे, बिल्कुल बेसिक से, ठीक है। जब इंडिया में किंगडम रूल हुआ करता था उस टाइम पे क्या था, आप लोगों ने सुना होगा, हर किसी को कर देना पड़ता था, कर, हिंदी में कर, इंग्लिश में टैक्स, ठीक है, हिंदी में कर, इंग्लिश में टैक्स। तो ये जो सिस्टम है ये बहुत पीछे से चलता हुआ आ रहा है। अब ये लगाया, ये होता क्यों है? ये होता इसलिए बेटा, <clears throat> सपोज मैं आज के सिस्टम से कंपैरिजन करता हूं, ठीक है, आज के सिस्टम से। सिस्टम ये है बेटा कि आप दिल्ली से, दिल्ली में रहते हैं सपोज करते हैं, और आपको दिल्ली से गुड़गांव जाना है, ठीक है बेटा, आपको दिल्ली से गुड़गांव जाना है, तो गुड़गांव आप दिल्ली से कैसे जाएंगे? फ्लाइट तो ले नहीं पाएंगे बेटा, ठीक है ना, फ्लाइट तो ले नहीं पाएंगे, ट्रेन भी नहीं ले पाएंगे, ठीक है। अब कुछ बच्चे बोलेंगे नहीं सर हम तो ट्रेन ले लेंगे, हमारे घर के पास से रेलवे स्टेशन जाता है, हम वहां से चले जाएंगे। बेटा ऑप्शन अवेलेबल है, कोई मना नहीं कर रहा उस चीज के लिए, ठीक है। लेकिन जो मोस्ट कन्वीनियंट वे है वो है रोड। आप रोड से जाएंगे, बट रोड तो बनी नहीं है। बनी है रोड या नहीं बनी है? बनी हुई है ना रोड, तो बनी हुई है। तो बेटा वो रोड को कंस्ट्रक्शन करने के लिए पैसा कहां से आया, या फिर उस रोड को बनाया किसने? उस रोड को बनाया गवर्नमेंट ने। इज इट? उस रोड को बनाया गवर्नमेंट ने। अब पॉइंट इज, गवर्नमेंट के पास पैसा कहां से आया? हाउ, पैसा कहां से आया बेटा? तो पैसा आया बेटा आपका, अगर मैं सिंपल सी बात करूं तो टैक्स से।
Tax is one of the source of revenue to the government. जो टैक्स है वो एक जरिया है गवर्नमेंट का पैसा इकट्ठा करने का, जो उसके जहाँ से उसको पैसा मिलता है। This is one of the source. There are multiple sources which I explain you later, but अभी की हम जो बात कर रहे हैं कि पैसा जो सरकार के पास आता है वो टैक्स की फॉर्म में भी आता है, और उस टैक्स की फॉर्म का उस टैक्स की फॉर्म का हम एक फॉर्म, जैसे अगर मैं टैक्स की बात कर ली जाए, टैक्स की मैंने बात करी, सरकार के पास टैक्स जा रहा है, तो सरकार के पास बेटा टैक्स दो तरीके से जाता है, ठीक है। पहला होता है आपका डायरेक्ट टैक्स, ठीक है बेटा, और दूसरा होता है इनडायरेक्ट टैक्स, ठीक है। अगर मैं डायरेक्ट टैक्स की बात करूँ तो बेटा आप इनकम टैक्स को ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है, आप लोग इनकम टैक्स को ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। जो दूसरी टाइप है हमारी indirect tax, which is we call goods and services tax and हमारा जो है कस्टम, ठीक है बेटा। तो हम टैक्सेशन की एक कैटेगरी तो आप पहले पढ़ चुके हैं, मैं एक कैटेगरी को आपको पूरा पढ़ाऊँगा, ठीक है। समझ में आ गया कि स्टार्टिंग क्या है, कहाँ पे हमें जाना है और क्या स्ट्रक्चर है हमारा, ठीक है। इसके अंदर हमने सारी चीजें डिस्कस करी, कितनी यूनिट्स हैं, कितने चैप्टर्स हैं, कितने कितने नंबर के आते हैं, कैसे कैसे स्ट्रक्चर पूरा रहने वाला है हमारा। तो ये सारा का सारा हम हमारे GST के अंदर कवर करेंगे बेटा, ठीक है। अब बेटा थोड़ा सा आगे चलते हैं, वही सेम Introduction की हम बात करते हैं, जो मैंने आपको बताया आपके unit 1 के अंदर Introduction है, उसी की बात कर, वहीं से हम इसको पूरे चैप्टर को शुरू करते हैं, ठीक है। ठीक है, तो बेटा जैसे ऐसा नहीं होता कि रात को उठे और सुबह बोल दिया कि ये टैक्स लग जाएगा। देश में प्रॉपर टैक्सेशन स्ट्रक्चर है, एक प्रॉपर लॉ गवर्न होता है, उसका एक प्रॉपर प्रोसीजर है कि कौन सी चीजें किस तरीके से गवर्न की जाएँगी, किस चीज को कौन गवर्न करेगा। अगर ये लिखा हुआ है कि जो सुप्रीम कोर्ट का जज है वो किसी को मृत्यु दंड दे सकता है, डेथ पेनल्टी दे सकता है, तो वो उसके अधिकार क्षेत्र में आता है। इट इज हिज राइट कि अगर वो अब कन्विंस पाता है कि कोई ऐसा रेयरेस्ट ऑफ रेयरेस्ट क्राइम है जो किसी ने कंडक्ट किया है, तो और अगर वो प्रूफ हो जाता है तो सुप्रीम जो मतलब जो भी जज है, they have a right to give them a maximum penalty of the crime. ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं लिखा हुआ है। जैसे अगर मैं बात करूँ आईपीसी की, इंडियन पेनल कोड, तो वहाँ पे वो लिखा हुआ है। ठीक है, जैसे अभी हमारे सारे जो पेनल कोड्स हैं उनको चेंज कर दिया गया है, भारत भारतीय न्याय संहिता कर दिया गया है, तीन हमारे नए कानून बने हैं, तो वहाँ पे सारी चीजें लिखी हुई हैं बेटा। ठीक है, उसी तरीके से अगर मैं GST या टैक्सेशन की बात करूँ तो ये चीजें कहाँ पे लिखी गई हैं कि सरकार के पास पावर है टैक्स को कलेक्ट करने की। तो ये government has a right to collect the taxation, but और along with the rights they have a power to collect the taxes. तो वो पावर जो है सरकार को, वो कहाँ से मिलती है, कौन पावर देता है? वो वो पावर देता है बेटा हमारा कॉन्स्टिट्यूशन। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो पावर देता है बेटा। ठीक है, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि इस आर्टिकल में जाके अगर आप पढ़ेंगे तो आपको टैक्स कलेक्ट करने की पावर मिलती है। और वही सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे कि कहाँ पे कौन सी पावर लिखी गई है। ठीक है, तो बेटा एक आर्टिकल है हमारा आर्टिकल 265 जो कहता है no tax shall be levied और collected except by authority of law. मतलब क्या हुआ बेटा? मतलब ये हुआ कि कोई भी टैक्स जब तक वो अथॉरिटी ऑफ लॉ से नहीं पारित है, कोई भी टैक्स कलेक्ट नहीं किया जा सकता। हम्म, जैसे अगर मैं डायरेक्ट टैक्स की बात करूँ तो वहाँ पे क्या है कि उसके अंदर जो हमारा डायरेक्ट टैक्स का लॉ है, इनकम टैक्स एक्ट जो 1961 है, उसको हर साल बजट में पास किया जाता है। अगर आप देख सुनते होंगे कि बजट आने वाला है, तो सिमिलरली GST के साथ भी होता है। तो बजट आने का मतलब क्या होता है कि जो हमारा फाइनेंस मिनिस्टर है वो लोकसभा में उस बजट को बताएगा सबको कि हम ये चेंजेस करना चाहते हैं। तो वहाँ पे फिर वोटिंग होती है। किसकी वोटिंग होती है? जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स होते हैं, जो मेजोरिटी ऑफ पार्लियामेंट्स के मेंबर्स होते हैं, वो उसको एक्सेप्ट करते हैं उस बजट को। उसके बाद वो बजट जाता है राज्यसभा के अंदर। सेम प्रोसेस वहाँ भी फॉलो किया जाता है।
ठीक है, मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ, मे बी आपको समझ में ना आ रहा हो। तो जैसे हम बात करें, ये है लोकसभा, ठीक है, यहाँ पे हमारे 543 सिटिंग मेंबर्स हैं जो हमारे लोकसभा के हैं करंट में बेटा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे राज्यसभा है। ये हमारा गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो अगर बजट या बजट की बात कर ली जाए या कोई भी लॉ की बात कर ली जाए, तो बजट पहले फाइनेंस मिनिस्टर यहाँ पे सबको और देश को बताती हैं कि ये हमारा इस साल का बजट है, इतना पैसा हम यहाँ खर्च करेंगे, इतना पैसा हम वहाँ खर्च करेंगे, एक्स वाई जी का सब्सिडी लाएँगे, स्कीम लेके आएँगे और इस इस तरीके से हम पैसा लोगों से कलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे बेटा मेजोरिटी ऑफ द मेंबर्स जो होते हैं वो इसको एक्सेप्ट करते हैं, एक्सेप्ट करेंगे, ठीक है। सेम प्रोसेस बेटा यहाँ पे होता है। जब ये हो जाता है ना बेटा यहाँ से, तब ये यहाँ पे जाता है। तो यहाँ पे भी सेम क्या होता है, मेजोरिटी ऑफ द मेंबर्स इसको एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। जब ये कोई भी कानून यहाँ से पास हो जाता है, उसके बाद वो भेजा जाता है, उसके बाद वो जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास, ठीक है। जब ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के सिग्नेचर इस लॉ पे हो जाते हैं, उसके बाद ये लॉ बन जाता है, ठीक है बेटा। स्ट्रक्चर समझ में आ गया। ये सिर्फ कानून, ये सिर्फ टैक्स की बात नहीं है। भारत देश में जो भी कानून बनता है, जो भी लॉ बनता है, उसका प्रोसेस यही है। लोकसभा में मेजोरिटी ऑफ द मेंबर्स उसको एक्सेप्ट करेंगे, सॉरी एक्सेप्ट करेंगे। सिमिलरली वो राज्यसभा में जाएगा, वहाँ पे भी एक्सेप्ट किया जाएगा और उसके बाद ये ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास भेजा जाता है कि सर दोनों सदनों ने इसको पास कर दिया है, आप इस पे हस्ताक्षर कर दीजिए। तो ये नहीं होता कि महामहिम ने सिर्फ उन दोनों लोगों के कहने पे सिग्नेचर कर दिए, वो भी उसको पढ़ते हैं कि क्या ये सही है, क्या ये देश के हित में है। ऑफ कोर्स ये देश के हित में है तो ये साइन हो जाता है, ठीक है। The moment it gets signed by the honourable president of India, it becomes a law, ठीक है। तो ये हमारा स्ट्रक्चर है कि लॉ बनता कैसे है। इसीलिए मैंने यहाँ पे क्या आपने क्या देखा, मैंने क्या बोला, कोई भी टैक्स जो है, no tax shall be levied और कलेक्टेड, ना तो लेवी किया जाएगा, लेवी मतलब चार्ज, और ना ही कलेक्ट किया जाएगा जब तक except by authority of law. सारे के सारे टैक्सेस लॉ के दायरे में होंगे, ठीक है। दूसरा मतलब क्या देखा जाए, it prohibits arbitrary collection of tax, imaginary taxes के कलेक्शन को मना करता है। जो मैंने बोला ना, रात को उठे सुबह, रात को सोए सुबह उठे टैक्स लगा दो, नहीं, it doesn't move like this, ऐसे नहीं होता, ठीक है। अथॉरिटी ऑफ लॉ का मतलब क्या है? Means that tax proposed to be levied must be within legislative competence of the legislature imposing the tax. जैसे कि अगर मैं बात करूं एमसीडी का जो आपका प्रॉपर्टी टैक्स जाता है, एमसीडी दिल्ली में जानते होंगे आप लोग, municipal corporation of Delhi, property tax जाता है, तो क्या उस प्रॉपर्टी टैक्स को लगाने की, लगाने का राइट मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के पास है? सोचिए, एमसीडी का टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स, क्या वो मध्य प्रदेश गवर्नमेंट लगा सकती है? बिल्कुल नहीं बेटा। इसलिए क्या बोला गया, must be within the legislative competence of the legislature imposing the tax. जो लेजिस्लेटिव कॉम्पिटेंसी है वो लेजिस्लेटिव जुरिस्डिक्शन में भी आना चाहिए, तब इसका पावर मिलता है। तो आर्टिकल 265 हमें ये बात बताता है, ये समझाता है कि कौन टैक्स लगा सकता है, कैसे टैक्स लगेगा और कौन लगाएगा, ठीक है। ये सब मुझे नॉर्मल जनरली बताया। उसके बाद हम देखते हैं आर्टिकल 245। आर्टिकल 245 अगर आप ध्यान से देखेंगे बेटा तो क्या कहता है, पढ़िए। Subject to the provision of constitution, parliament may make law for the whole or any part of the territory of India and the legislature of a state may make laws for the whole or any part of the state. क्या बोला गया, जो पूरे इंडिया का टैक्स बनाना है वो कौन बनाएगा, पार्लियामेंट। और अगर स्टेट का बनाना है तो वो कौन बनाएगा, लेजिस्लेचर ऑफ अ स्टेट, ठीक है। अगर सिर्फ स्टेट की बाउंड्री में आना है तो स्टेट को राइट है उस लॉ को बनाने का, और अगर वो पूरी इंडिया पे जाना है या किसी इंडिया के पार्ट पे जाना है तो वो पार्लियामेंट के थ्रू जाएगा, ठीक है बेटा। Further, no law made by the parliament shall be deemed to be invalid on the grounds that it would have extraterritorial operation. क्या बोला कि कोई अगर पार्लियामेंट ने कोई भी लॉ बना दिया तो वो इस वजह से इनवैलिड नहीं माना जाएगा सॉरी, हाँ, no law made by the parliament, कोई भी जो कानून बनाया गया पार्लियामेंट ने जो बनाया, shall be deemed to be invalid, नहीं माना जाएगा on the ground that it would have extra territorial operational. तो जब पार्लियामेंट ने कानून बना दिया बेटा, जैसे मैंने क्या बताया पार्लियामेंट के पास तो सुप्रीम पावर है, अगर उसने लॉ बना दिया तो वो एप्लीकेबल होगा स्टेट के ऊपर भी, ठीक है। Thus, the power of enacting the laws is conferred on the parliament and on the legislature of a, of a state. तो अल्टीमेटली क्या होता है कि पार्लियामेंट से स्टेट के पास जाता है, स्टेट से पार्लियामेंट के पास नहीं आता है। तो अल्टीमेटली अगर पार्लियामेंट ने कोई कानून बना दिया वो स्टेट के ऊपर एप्लीकेबल है, ठीक है। ये हम सेंट्रल टैक्स की बात कर रहे हैं। GST भी उसी तरीके से हुआ है, लेकिन GST में पहले सेंट्रल ने उसको एक्सेप्ट किया और बाद में स्टेट ने उसको एक्सेप्ट कर लिया। तो जो रूपरेखा GST की सेंट्रल ने बनाई थी, सिमिलर वे में उसको स्टेट ने एक्सेप्ट किया, ठीक है।